आज हम पढ़ेंगे जे.एस. मिल का उपयोगितावाद या फिर जे.एस. मिल ने बेंथम के उपयोगितावाद में क्या क्या संशोधन किए वो पढ़ना है, क्योंकि जे.एस. मिल ने स्वयं कोई उपयोगितावाद का सिद्धांत नहीं दिया बल्कि बेंथम के उपयोगितावाद में ही संशोधन किए थे। तो इसलिए हम पढ़ेंगे कि जे.एस. मिल ने बेंथम के उपयोगितावाद में क्या क्या संशोधन किए। सबसे पहले देखते हैं इसकी भूमिका। मिल ने बेंथम के उपयोगितावाद को एक दर्शन और विश्वास के रूप में ग्रहण किया और उसके प्रसार के लिए भरसक प्रयास किए। उसने उपयोगितावाद में संशोधन करते समय मानवता का परिचय दिया और बेंथम के उपयोगितावाद को आलोचनाओं से बचाने का प्रयास किया। मिल ने बेंथम के उपयोगितावाद में जो प्रमुख संशोधन किए वे इस प्रकार हैं। पहला संशोधन है, सुखों में गुणात्मक भेद होता है। बेंथम के अनुसार सुखों में केवल मात्रा का ही अंतर होता है, गुणों का नहीं। मिल ने बेंथम के इस विचार में संशोधन किया और कहा कि सुखों में मात्रात्मक भेद के साथ साथ गुणात्मक भेद भी होता है। कुछ प्रकार के सुख मात्रा एवं गुण की दृष्टि से अन्य प्रकार के सुखों से श्रेष्ठ होते हैं। मिल के अनुसार एक संतुष्ट मूर्ख की अपेक्षा एक असंतुष्ट मानव होना श्रेष्ठ है। यानी कि मिल मानता है कि सुखों में गुणात्मक भेद भी होता है, जबकि बेंथम कहता है कि गुणों में गुणात्मक भेद नहीं होता है, केवल मात्रा का ही भेद होता है। दूसरा संशोधन है स्व सुख के साथ साथ पर सुख को मान्यता। स्व सुख मतलब स्वयं का सुख और पर सुख का मतलब दूसरे व्यक्तियों का सुख। बेंथम के अनुसार मनुष्य केवल अपना सुख चाहने वाला प्राणी है, वह केवल अपने ही सुख के बारे में सोचता है, वह दूसरों के सुख दुख को नहीं समझता। मिल ने कहा कि व्यक्ति अपने सुख के साथ साथ दूसरों के सुख का भी महत्व समझता है। वास्तव में वही व्यक्ति सुखी होता है जो अन्य व्यक्तियों के सुख की भी चिंता करता है। तीसरा संशोधन किया कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को महत्व दिया। बेंथम के अनुसार स्वतंत्रता और उपयोगिता में से उपयोगिता का महत्व अधिक है। बेंथम का मानना है कि स्वतंत्रता को उपयोगिता का दास होना चाहिए, लेकिन मिल के अनुसार स्वतंत्रता एक साध्य के रूप में है और उपयोगिता से अधिक महत्व रखती है। मिल के अनुसार व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास सर्वोपरि है और व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास तभी हो सकता है जब उसको स्वतंत्रता प्रदान की जाए, यानी कि व्यक्ति की स्वतंत्रता अत्यंत आवश्यक है, उपयोगिता आवश्यक नहीं है।
चौथा संशोधन है सुख के आंतरिक स्रोत की मान्यता। बेंथम भौतिक और नैतिक सुख दुख को स्वीकार करता है, लेकिन मिल मनुष्य की कर्तव्य भावना को भी सुख दुख का स्रोत मानता है। मिल कहता है कि जब हम कोई गलत कार्य करते हैं तो हमारी आंतरिक भावना को आघात पहुंचता है और जब हम कोई अच्छा कार्य करते हैं तो हमारी आंतरिक भावना की संतुष्टि होती है। पांचवा संशोधन है उपयोगितावाद पर सीमाएं, यानी कि बेंथम उपयोगितावाद पर कोई सीमाएं नहीं लगाता है, जबकि जे.एस. मिल सीमाएं लगाता है। बेंथम का विचार है कि उपयोगितावाद का सिद्धांत सार्वदेशिक एवं सार्वकालिक है, अर्थात इसको सभी कालों और सभी देशों में समान रूप से लागू किया जा सकता है। लेकिन मिल ने यह प्रतिपादित किया कि अलग-अलग क्षेत्रों का अपना अलग-अलग इतिहास और परंपराएं होती हैं। कोई भी सिद्धांत ऐसा नहीं होता जो सभी क्षेत्रों और समाजों के लिए समान रूप से उपयोगी हो। इस प्रकार जे.एस. मिल ने उपयोगितावाद की परंपरा में महत्वपूर्ण संशोधन किए।